श्री गणेशाय नमहा समस्त पूजन सामगरी को खोल कर और जिस प्रकार पहले बताया गया था उसी प्रकार से सजाली गई होगी श्री गणेश जी को उनके स्थान पर विराजवान कर सामने एक छोटे तसले में प्लेट में जिसमें थोड़ा सा जल और जो द्रव होता है वो आजाए इसी प्रकार जो आकड़े के जो गणेश जी है उनको उनके आगे रख दिया जाए हम दोनों की एक साथ पूजा यहां करेंगे जो अपने घर के सफेद आंकड़े के गणेश जी है वो तो पूजा के बाद में यह जब विसर्जन के पहले उनको यतास्तान पर विराजमान करा देना है और जो विसर्जन करने वाली का स्वरूप विसर्जन करने वाला स्वरूप है वो विसर्जन हेतु चला जाएगा अब सब शांती से नीचे या जिस प्रकार भी सुविदा हो उस प्रकार सब बैठ जाएं और जो पूजा करने वाले हैं वो सबसे आगे बैठ हैं और उनके साथ पूजा समगरी के साथ एक किसी लोटे में या गिलास में जल वो भरके रखें एक छोटा सा नेपकिन साथ में रखें जो बार-बार हाथ पहुंचना पड़ सकता है और माचिस वगेरा जो आवशकता पड़ सकती है वो साथ में रखे हैं अब मैं जिस प्रकार से कोई पुरोईत मंत्रों का उच्चारण करके और यह जिमान को कहता है आप यह करिए उसी प्रकार से मैं आप लोगों से करवाऊंगा जिससे आप अत्यांत सुविधा पूर्वक इस पूजा को आनंद से संपन कर सके